हेलो फ्रेंड्स ये मैं आपको र आतरानी का प्लाठ दिखा रही हूँ जो ये मैने स्याम के टाइम की वीट्यो बनाई हुई है जो ये देखो ये फूल क्यले हुए हैं इसके फूल स्याम होगते ही खिल जाते हैं ओर रात को शारी रात के लिए रहते हैं। बड़े सुन्दृ इसके फूल होते हैं। और इसकी पतियां भी बड़ी बड़ी और ग्रीन कलर की होती है। इसमें ये जो फूल खिल जाते हैं और फिर ये जड़ने के बाद इसके नीचे ये बीज बनते हैं। जो यह देखो में आपको दिखाऊंँ यह वाले बीज बनते हैं यह अभी बीज इसका कच्चा है तो यह ग्रीन कलर का है और यह पकने के बाद ब्लैक कलर का हो जाता है और यह वाला पोधा बीजों से भी लग जाता है असानी से और यह कटिंग से भी पोधा लग जाता है यह रात के टाइम में बहुत अच्छे इसके फूल खिलते रहते हैं और बड़ा ही सुन्दर लगता है यह वाली जो इसकी टैनी है अगर आप काट कर लगाएं तो यह असाने से लग जाती है और ये बड़े ही पतिया इसकी जो उती है यह ग्रेंड कलर की होती है तो फैंडस मेरी वीडियो को लाइक किजीएगा और मारे चैनल को सबस्क्राइब जरूर किजीएगा ये ये जो इसकी अब मैं वीडियो बनाई हुए न ये वाली इसकी दिन की वीडियो है दिन में ये देखो इस तरह के इसके फूल जो होते हैं वो मुलजा जाते हैं और दिन में सारे फूल इसके मुलजा ही रहते हैं और रात को इसके फूल खिलते हैं तो रैड और पिंक कलर के इसके बड़े सुन्दर फूल खिलते हैं तो फ्रेंट्स आप ये बलब को आप कभी भी लगा सकते हैं और वो असानी से उग जाता है तो बलब से ये पोधा बड़ी असानी से त्यार होता है तो इसको एक बार लगाने के जरूरत है ये वाला पोधा कभी नहीं जाता है हमेशा बना रहता है और बाई प्रेंग